हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल कंप्यूटर टिप्स में। दोस्तों आज हम बात करते हैं excel keyboard shortcut keys की। तो इसी सीरीज में पहली शॉर्टकट की सीरीज की बात करते हैं एक्सेल और Range के अंदर Navigation के अंदर हम कौन-कौन सी शॉर्टकट की को यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहली शॉर्टकट की होती है, जैसे कि आप डेटा देख पा रहे हो, डेटा के अंदर जो हमारे पास, मैं चाहता हूँ कि ए, ए वन नंबर सेल में मेरे को जाना है शॉर्टकट की की हेल्प से। तो इसके लिए मैं कौन सी शॉर्टकट की यूज़ करूँगा, Ctrl+Home. कीबोर्ड से कंट्रोल और होम का बटन मैं जैसे ही प्रेस करूँगा तो देखिए क्या होगा कि मैं क्या, इससे क्या होगा कि एक्सेल आपको ए वन नंबर सेल पे लेके चला जाएगा। तो Ctrl+Home हमारी जो शॉर्टकट की होती है वो होती है the select the first visible cell in the sheet. जो पहला शीट के अंदर सेल होता है उस पे पहुँचने के लिए हमें कंट्रोल प्लस होम का बटन कीबोर्ड से प्रेस करना होता है। अगर आप कीबोर्ड से प्रेस करते हो कंट्रोल प्लस एंड, जैसे आप कंट्रोल प्लस एंड प्रेस करोगे तो ये कीबोर्ड शॉर्टकट की आपको लास्ट यूज्ड सेल के ऊपर लेके चली जाएगी। मतलब कंट्रोल प्लस एंड की हेल्प से हम लास्ट यूज्ड सेल पे इजीली पहुँच सकते हैं। To select the last used cell in the sheet, इसके लिए शॉर्टकट की होती है वो होती है कंट्रोल प्लस एंड। अब आप इस रो के अंदर कहीं पे भी हो, आप चाहते हो कि मैं इसके फर्स्ट सेल पे पहुँच जाऊँ, इस रो के अंदर फर्स्ट सेल पे जाने के लिए कीबोर्ड शॉर्टकट की होती है होम की। आपने केवल कीबोर्ड से होम प्रेस करना है। जैसे आप कीबोर्ड से होम प्रेस करोगे, एक्सेल आपको इस रो के अंदर फर्स्ट सेल में लेके चला जाएगा। तो to select the first cell in row of active cell, इसके लिए शॉर्टकट की होती है होम की, होम बटन। आपने कीबोर्ड से प्रेस करना है होम बटन। ऐसे ही अगर आपने एंड बटन प्रेस किया कीबोर्ड से एंड और एरो, एक बार एंड प्रेस किया और फिर आपने जो प्रेस किया वो क्या राइट एरो, ये देखिए एक बार एंड प्रेस किया उसके बाद राइट एरो प्रेस किया, तो आप क्या, तो क्या होगा, एक्सेल आपको इस रो के अंदर लास्ट एक्टिव सेल पे लेके चला जाएगा। मतलब to turn on end mode, उसके लिए हमारे पास एंड शॉर्टकट की होती है। एंड से क्या होगा, आप अगर जो उसमें एंड प्रेस करते हो कीबोर्ड से और राइट एरो प्रेस करते हो तो वो राइट की साइड मूव करेगा, एंड प्रेस करते हो और लेफ्ट एरो मूव करते हो तो लेफ्ट की साइड मूव करेगा। मतलब जो हमारे पास होम जो हमने शॉर्टकट की प्रेस की थी, अगर हम एंड और लेफ्ट एरो को मूव करते हैं तो वो होम, होम शॉर्टकट की और and plus left arrow shortcut key दोनों का एक ही काम होता है।
ऐसे ही अगर आप control plus right arrow, control plus right arrow press करते हो तो आप उस रो के अंदर एक्टिव लास्ट सेल के अंदर मूव कर जाते हो। Control plus right arrow is the shortcut key of the select first and last cell of current region. ऐसे ही control plus left arrow, control plus left arrow जो होगा वो आपको मूव करेगा एक्टिव रो के अंदर फर्स्ट सेल के ऊपर। Control plus left arrow. Control plus down arrow आपको मूव करेगा एक्टिव कॉलम के अंदर लास्ट सेल के, लास्ट सेल में। जैसे आप control plus down arrow press करोगे तो आप उस कॉलम के अंदर सबसे लास्ट सेल के अंदर पहुंच जाओगे। ऐसे ही कंट्रोल प्लस अप एरो जैसे ही आप प्रेस करोगे तो आप सबसे पहले सेल में, जो भी आपका बस सबसे पहले सेल होगा उस कॉलम के अंदर, उसमें आप पहुंच जाओगे। तो इस तरीके से हम कंट्रोल की कंट्रोल प्रेस करके इन चारों एरो की मदद से अपने शीट को एक्टिव कर सकते हैं। पेज डाउन, अगर आप कीबोर्ड से केवल पेज डाउन प्रेस करते हो तो आप एक्टिव स्क्रीन के अंदर एक पेज डाउन हो जाओगे। जैसे अभी देखिए यहाँ से 32 नंबर रो तक हमारे पास इस स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रहा है। अब जैसे ही मैं पेज डाउन प्रेस करूंगा तो ये 32 के बाद से डिस्प्ले करना आपको शुरू होगा। तो इस तरीके से पेज डाउन की मदद से हम एक स्क्रीन डाउन पहुंच जाते हैं। ऐसे ही पेज अप की मदद से हम एक स्क्रीन अप पहुंच जाते हैं। तो पेज अप और पेज डाउन दोनों एक एक स्क्रीन अप और एक स्क्रीन डाउन कर देते हैं। ऐसे अगर आप कीबोर्ड से प्रेस करते हो ऑल्ट प्लस पेज डाउन, आप कीबोर्ड से प्रेस करते हो ऑल्ट पेज डाउन तो आप एक स्क्रीन राइट की साइड मूव करोगे। ऑल्ट पेज डाउन, देखिए तो ऑल्ट पेज डाउन जैसे ही आपने प्रेस किया आप एक स्क्रीन राइट साइड मूव कर रहे हो। ऐसे ही आप ऑल्ट पेज अप जैसे प्रेस करोगे, ऑल्ट पेज अप, आप एक स्क्रीन लेफ्ट की साइड मूव करोगे। तो ऑल्ट पेज अप और ऑल्ट पेज डाउन की हेल्प से हम एक स्क्रीन लेफ्ट और एक स्क्रीन राइट की साइड मूव कर सकते हैं। सिंपल एरो, अगर आप एक अपने कीबोर्ड से नॉर्मल एरो प्रेस कर देते हो बिना किसी शिफ्ट और कंट्रोल की हेल्प से, तो आप एक एक सेल मूव करोगे। मतलब डाउन एरो मूव करोगे तो एक cell down, left arrow move करोगे एक साइड, एक सेल लेफ्ट की साइड, अप साइड मूव करोगे एक साइड अप, एक सेल अप, और लेफ्ट साइड मूव करोगे तो एक सेल लेफ्ट। तो, तो ये चारों एरो हमारे पास एक एक सेल मूव करने के काम में आते हैं।
अगर आप कीबोर्ड से प्रेस करते हो control plus G, control G करते हो तो आपके पास गो टू वाला जो ऑप्शन है ये खुल के आएगा। अगर आप कीबोर्ड से प्रेस करते हो control F, control F, control F आपका फाइंड, फाइंड वाला ऑप्शन खुल, फाइंड वाला जो डायलॉग बॉक्स है वो खुल के आएगा। इसमें आप जो भी फाइंड करना चाहते हो वो कर सकते हो। जैसे मैंने फाइंड करना है दिल्ली, दिल्ली जैसे मैं फाइंड करूंगा और फाइंड ऑल पे क्लिक करूंगा तो मेरी शीट के अंदर जितने भी दिल्ली ना, जितने भी दिल्ली नाम से डेटा होगा वो सारा यहाँ आपको डिस्प्ले होना शुरू हो जाएगा। किस सेल के अंदर है यहाँ से ये भी आपको दिखाएगा कि प्रैक्टिस फाइल फिल्टर नंबर जो बुक शीट का नाम है, शीट है डेटा के नाम से, ये डेटा की शीट है, और सेल है एच सिक्स, यानी कि एच और सिक्स। इस तरीके से आपको सारा डेटा दिखाएगा, जितने भी डेटा है इस तरीके से आपको दिखाएगा। तो कंट्रोल एफ की हेल्प से हम फाइंड वाला जो डायलॉग बॉक्स है उसको ओपन कर सकते हैं। ऐसे ही कंट्रोल एच की हेल्प से हम फाइंड और रिप्लेस वाला जो डायलॉग बॉक्स है उसको ओपन कर सकते हैं। मतलब जैसे आपने दिल्ली यहाँ से कोई दिल्ली की जगह कोई रिप्लेस करना है, जब मैं चाहता हूँ दिल्ली की जगह मेरे पास जितना भी डेटा शीट के अंदर दिल्ली लिखा हुआ है ये न्यू दिल्ली हो जाए, तो मैं पहले कीबोर्ड से क्या प्रेस करूँगा, कंट्रोल एच और फाइंड वर्ड, फाइंड वर्ड के अंदर मैं लिखूंगा दिल्ली और रिप्लेस विद, रिप्लेस विद क्या, new Delhi, replace with new Delhi, और यहाँ से मैं रिप्लेस ऑल कर दूंगा। जैसे आप रिप्लेस ऑल करोगे तो ये सारा डेटा रिप्लेस हो जाएगा। इसमें लिखा हुआ भी आ गया आपके पास all done with made of 149 replacement, मतलब ये एक सौ उनचास रिप्लेसमेंट दिल्ली की जगह पे न्यू दिल्ली हो गई है। तो कंट्रोल एच की मदद से हम रिप्लेस वाला डायलॉग बॉक्स जो है वो ओपन कर सकते हैं। ऐसे ही अगर शिफ्ट एफ फोर आप प्रेस करते हो कीबोर्ड से, shift F four, shift F four हमारा जो की शॉर्टकट की होती है वो फाइंड नेक्स्ट मैच के लिए होती है, और कंट्रोल शिफ्ट एफ फोर आप प्रेस करते हो तो ये प्रीवियस मैच के लिए होती है। जैसे आप control shift F four press करोगे तो ये प्रीवियस मैच के लिए होती है। तो इस तरीके से दोस्तों हम अपनी navigation shortcut keys को यूज़ कर सकते हैं। अब नेक्स्ट हम वीडियोस में सीखेंगे कि हम सेल और Range के अंदर फॉर्मूला शॉर्टकट की को किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं।
दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि मेरी वीडियो की लेटेस्ट अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच पाए। Thank you, thanks for watching.